दादी माँ के घरेलू नुस्खे। नंबर वन, मुट्ठी भर करी पत्ते को धोकर एक कटोरी सरसों के तेल में डालें और दो से तीन दिन तक भीगे रहने दें। इस तेल को दिन भर धूप में रखने के बाद इसे बालों पर अप्लाई करें। इससे बालों की मजबूती बढ़ने लगती है। साथ ही करी पत्ते में पाई जाने वाली एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज बालों को संक्रमण से बचाव, हेयर फॉल से भी बचाता है। नंबर टू, दो मुँहे बालों की समस्या बढ़ने से हेयर ग्रोथ प्रभावित होने लगती है। ऐसे में बालों को हेल्दी बनाने के लिए सरसों के तेल में कलौंजी को मिलाकर लगाने से बालों को मजबूती मिलती है। इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट और बीटा कैरोटीन के गुण बालों को हेल्दी बनाते हैं। नंबर थ्री, मौसम बदलने के साथ बाल झड़ने लगते हैं। बालों को ब्रांड को मजबूत बनाए रखने के लिए सरसों के तेल में करी पत्ता मिलाकर बालों में लगाएं। सरसों के तेल में मौजूद विटामिन और मिनरल की मात्रा स्कैल्प की पीएच को मेंटेन रखने में मदद करती है। इसमें मौजूद प्रोटीन की मात्रा बालों को मजबूती प्रदान करता है। तो करी पत्ता हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आप अपने बालों के लिए ज़रूर से इसे अप्लाई करें सरसों के तेल में मिला करके। नंबर फोर, बालों को नेचुरली मॉइस्चराइजर रखने के लिए एक चम्मच मेथी दाने को आधा कप सरसों के तेल में डालकर पकाएं। 10 से 15 मिनट तक धीमी आंच पर पकाने के बाद तेल को छान लें और उसे हेयर वॉश से पहले एक घंटे तक बालों में लगा रहने दें। रहने से और फिर नेचुरल शैम्पू से बालों को धोएं। इससे स्कैल्प की नमी बरकरार रहती है। तो सरसों का तेल भी हमारे बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, क्योंकि हमारे पुराने टाइम में दादी नानी भी हमेशा सरसों का तेल ही बालों में इस्तेमाल करती थी। केमिकल से भरे शैम्पू होते हैं या आ, मतलब ऑयल रहते हैं, ये नुकसान ही देते हैं बालों को, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा बाल झड़ने की समस्या, समय से पहले ही बालों का सफ़ेद हो जाना कम उम्र में ही, ये सब उसी वजह से होता है क्योंकि हम लोग ज़्यादातर बाहर की नए नए तेल, नए शैम्पू वगैरह का इस्तेमाल करते हैं। इसलिए हमें पुराने उपायों को अपनाना चाहिए। नंबर फाइव, सरसों के तेल को स्कैल्प पर लगाने से रूखेपन को दूर करने में मदद मिलती है। इसे बालों के बीच उंगलियों की मदद से लगाने से स्कैल्प पर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ने लगता है, जिससे फ्लफी स्कैल्प से राहत मिलती है और स्कैल्प पर बढ़ने वाले संक्रमण का जोखिम कम हो जाता है। नंबर सिक्स, सरसों के तेल को आंवला पाउडर के साथ मिलाकर सप्ताह में दो बार बालों में लगाने से बालों का कालापन बढ़ने लगता है। तो बहुत सारे तरीक़ों से आप सरसों के तेल को अपने बालों में लगा सकते हैं। यहाँ पर यही सारी टिप्स हैं हमारे हेयर को लेकर के, बालों को लेकर के कि किस तरीके से आपको सरसों का तेल ही अपने बालों में इस्तेमाल करना है। नंबर सेवन, गले में बढ़ने वाले खराश और कफ की समस्या को दूर करने के लिए मुलेठी का सेवन अवश्य करें। इसमें मौजूद औषधीय गुण प्रतिरक्षा प्रणाली को स्वच्छ बनाए रखते हैं, जो विटामिन, आयरन और फास्फोरस से भरपूर है। इसे चबाकर भी खा सकते हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं फ्रेंड्स, वीडियो को एक लाइक ज़रूर से करें। नंबर एट, एक गिलास गर्म पानी में एक चम्मच नमक डालकर कुछ देर गार्गल करने से भी गले में मौजूद संक्रमण को आसानी से कम किया जा सकता है। कफ के जमने से नाक से सांस लेने में भी तकलीफ होने लगती है। वायु में मौजूद पॉल्यूटेंट्स मौसमी तब्दीली के चलते छाती में जमने लगते हैं। ऐसे में रोज़ाना दिन में दो बार गार्गल करके गले की समस्या को सुलझाया जा सकता है। तो गले में कफ जमने की जो समस्या होती है उसके लिए ये बहुत ही कारगर नुस्खा है, आप ज़रूर से फॉलो करें। नंबर नाइन, गले में जमा कफ और बंद नाक बच्चों की परेशानी का कारण बनने लगता है। इससे निजात पाने के लिए एक इंच अदरक को एक चुटकी हल्दी और पुराने गुड़ के साथ दूध में उबालें। कुछ देर बॉयल करने के बाद ठंडा करके बच्चे को पिला दें। इससे बच्चे को जल्द राहत मिलने लगती है। तो ये छोटे बच्चों के लिए है नुस्खा। अगर बच्चों को अगर प्रॉब्लम है तो इसको आप फॉलो कर सकते हैं। नंबर टेन, रसोई में मसालों में मौजूद जायफल और जावित्री औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं। इनमें एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं। छाती में जमा कफ और जुकाम से निपटने के लिए जायफल और जावित्री को बराबर मात्रा में पीसकर शहद के साथ बच्चों को चटाने से आराम मिलता है। तो ये भी बच्चों के लिए है। नंबर इलेवन, दो साल से लेकर बारह साल तक के बच्चों को यदि सर्दी जुकाम या गले खराश की समस्या हो तो ऐसे में देसी घी का प्रयोग करके राहत मिल सकती है। इसके लिए एक चम्मच घी को कुछ बूंद गुनगुने पानी में मिलाकर बच्चों के शरीर पर लेप लगाएं। इस लेप को गले से लेकर चेस्ट तक अच्छी तरह से लगाएं। रात में सोते वक्त इस लेप को लगाने से बच्चे को जल्दी राहत मिल सकती है। तो ये घरेलू उपाय होते हैं दादी नानी के, अगर आप इनको फॉलो करेंगे तो राहत ज़रूर मिलेगी और बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो आप डॉक्टर से ज़रूर से ही सलाह लेना चाहिए। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर ट्वेल्व, अगर आपको पाचन में दिक्कत होती है, कब्ज, कफ, खांसी या सांस की दिक्कत है तो आपको सफ़ेद आक के फूल का सेवन करना चाहिए। इससे यकीनन लाभ होगा। इसके अलावा लाल आक का फूल भी कुष्ठ, कफ, बवासीर और सूजन को नष्ट करने में मदद करता है। नेक्स्ट देख लेते हैं नंबर थर्टीन। फ्रेंड्स, एक लाइक ज़रूर से करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
कई बार पैरों या हाथों पर सूजन आ जाती है, ऐसे में समझ नहीं आता कि क्या करें। नमक के पानी से सिकाई के बाद भी अगर सूजन कम न हो तो नारियल के तेल में कपूर उबाल लें और इसे सूजी हुई जगह पर लगा लें, इससे सूजन कम हो जाती है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नंबर फोर्टीन, मिर्गी की समस्या एक गंभीर समस्या होती है। आग के दूध में मिश्री डालकर रखें और इसे रोज़ 25 मिलीग्राम गर्म दूध के साथ लेने से आराम मिलता है। भले ही आग का दूध कड़वा होता है, लेकिन आयुर्वेद में इसे गुल्म और उदर रोगों के लिए भी खूब इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नंबर फिफ्टीन, नींबू के रस के साथ अजवाइन को लेई बनाकर घाव पर लगाने से घाव जल्दी भर जाते हैं। तो वही अगर आप गर्म किया हुआ इमली का गूदा सूजन या घाव पर लगाने से वह जल्दी भर जाते हैं, इससे दर्द भी कम होता है। इसके अलावा पिसे हुए पुदीने पुदीने को एक कपड़े में बांधकर घाव पर रखने से भी घाव जल्दी भर जाते हैं। सिक्सटीन, सूप पीने से आपको फ्लू और कॉमन कोल्ड में अस्थायी रूप से और कुछ समय के लिए आराम मिलता है, लेकिन अगर 36 घंटे से ज़्यादा समय तक लक्षणों में कोई कमी न आए तो डॉक्टर से संपर्क करें। नंबर सेवनटीन, बालों को काला करने के लिए आप नारियल तेल में आंवले का इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले आप एक बाउल में नारियल तेल लें, इसमें एक चम्मच आंवला पाउडर मिक्स कर दें। इसे तब तक गर्म करते रहें जब तक कि तेल व पाउडर पूरी तरह से घुल न जाए। तेल को ठंडा करके इसको बालों और अच्छे से अप्लाई करें और मसाज करें। आप चाहें तो इसे रात भर के लिए छोड़ सकते हैं या तीन चार घंटे बाद बालों को माइल्ड शैम्पू से धो लें। ऐसे आप हफ्ते में दो बार कर सकते हैं। इससे बालों को लंबा, घना, काला और मदद करने मदद मिल सकती है। नंबर नाइनटीन, कुकर खांसी फिटकरी को तवे पर भून लें और इसे महीन पीस लें। तत्पश्चात तीन रत्ती फिटकरी को चूर्ण में सम समभाग चीनी मिलाकर सुबह, दोपहर और शाम को सेवन करने से कुकर खांसी ठीक हो जाती है। नंबर ट्वेंटी, कान में फुंसी। लहसुन के सरसों को लहसुन को सरसों के तेल में पकाकर उस तेल को सुबह, दोपहर और शाम को कान में दो दो बूंद करके डालने से कान की फुंसी अंदर बह जाती है अथवा बैठ जाती है तथा दर्द समाप्त हो जाता है। नंबर ट्वेंटी वन, पेट में अगर किसी भी तरह की समस्या है तो अदरक भी फ़ायदा करती है। इसके लिए एक टुकड़ा अदरक लेकर कूट लें और उसे थोड़ी सी काली मिर्च और एक चुटकी हींग पीस कर डाल लें। अच्छी तरह से मिक्स करें और खाएं। खाने के तुरंत बाद ही एक गिलास गुनगुना पानी पी लें। ट्वेंटी टू, खूनी दस्त। दो तोला जामुन की गुठली को ताज़े पानी के साथ पीसकर छानकर चार पाँच दिन एक गिलास पानी पीने से खूनी दस्त बंद हो जाता है। इसमें चीनी या कोई अन्य पदार्थ नहीं मिलाना चाहिए। नंबर ट्वेंटी थ्री, मस्तिष्क की कमजोरी।
मेहंदी का बीज अठन्नी भर पीसकर शुद्ध शहद के साथ प्रतिदिन तीन बार सुबह, दोपहर और शाम सेवन करने से मस्तिष्क की कमजोरी दूर हो जाती है और स्मरण शक्ति ठीक होती है तथा सिर दर्द में भी आराम हो जाता है। नंबर ट्वेंटी फोर, सिर दर्द। सौंठ को बहुत महीन पीसकर बकरी और शुद्ध दूध में मिलाकर नाक से बार बार खींचने से सभी सिर दर्द में आराम होता है। तो ये थी आज की ट्वेंटी फोर घरेलू नुस्खे दादी माँ के। कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर से दिया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye. ऐसी ही वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें, जिससे कि आपको आगे की आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए।